प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पूर्ण वर्तमान काल जब कोई करता, सबजेक्ट, डूर, ये कहें कि वो या कोई और करता किसी क्रिया, कार्य को वर्तमान काल में कर चुका है या कर लिया है तब ऐसे वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के वाक्य कहलाते हैं या हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जब हमें हिंदी वाक्यों के अंत में चुका है, चुकी है या चुके है, क्रिया के तुरंद बाद मिलता है तो ऐसे वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंज पूर्ण वर्तमान का के वाक्य कहलाते हैं जैसे 1. मैं खाना खा चुका हूँ मैंने खाना खा लिया है 2. वो ओफिस चली गई है वो ओफिस जा चुकी है 4. वो ओफिस आउए 1. मैं खाम्या Ö जा चुका है 1. मैं मैं खाली खाली परीוכसमान, क WRT म है 2. Smis ऑ अप्रूद क्यक्व De मैं और चुका है 3. अप्रूद को है 3. वो ओफिस आउए 4. ओफिस बास वो ओक्य को है 5. प्रूद को है has, have, plus subject, plus object, complement of the sentence, question mark, negative interrogative, has, have, plus subject, plus not, plus v3, plus object, complement of the sentence, question mark, first person, I and V plus have, second person, U plus have, third person, plural number, they plus have, these plus have, those plus have, Neha and Ravi plus have, third person, singular number, it, plus has, this, plus has, that, plus has, Ravi plus has, Neha plus has, short forms, I have, I've, you have, you've, we have, we've, he has, he's, she has, she's, it has, it's, one, मैं खाना खा चुका हूँ, मैंने खाना खा लिया है, I have eaten food, मैंने अभी नहीं खाया है, I have not eaten yet, now, क्या आपने खाना खा लिया है, have you eaten food, हाँ, मैंने खाना खा लिया है, yes, I have, नहीं अभी नहीं खाया, no, I haven't yet, क्या तुमने उन्हें नहीं बुलाया है, have you not called them, or haven't you called them, oh, माफ करना मैं भूल गया, अभी जा करके बुला लूंगा, oh, I am sorry, I forgot, I'll, will, just go and call them, 2, तुमने मेरा दिल दुखाया है, you have hurt me, you have offended me, 2, तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया है, you have ruined, spoiled everything, क्या मैंने आपकी भावनाओं को ठेस पहुँचाई है, have I hurt your feelings, नहीं, बिल्कुल नहीं, no, not at all, हाँ, बिल्कुल, yes, of course you have, क्या मैंने तुम्हारा कुछ बिगाड़ा है, have I done anything wrong to you? तुमने मेरी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी और अब पूँचते हो कि तुमने कुछ बिगाड़ा है या नहीं, शर्मानी चाहिए तुम्हे, you have ruined all my life and now you are asking whether you have done anything wrong to me or not. You should be ashamed of yourself. क्या मैंने तुम्हारा बोज नहीं उठाया है? Have I not taken your responsibilities? Have I not borne you burdens? नहीं, सब कुछ मुझे ही करना पड़ता है. No, you haven't, I have to do everything myself. Or I myself have to do everything. 3. हमने सारा काम कर लिया है. We have done all the works. हम अब तक उस से नहीं मिले. We have not met him, her yet. क्या हम कभी वहां गए है? Have we ever been to there? हाँ, हम एक बार वहां जा चुके है. मुझे लगता है कि तुम भूल गए हो. Yes, we have once. I think that you have forgotten. क्या हमने उन्हें इस बारे में जानकारी नहीं दी? Have we not informed them about it? हाँ, नहीं दी. Yes, we haven't. नहीं, दी है. No, we have. 4. वे हर्याना से वापस आ गए है. They have come back from हर्याना. उन्होंने अभी तक अपनी प्रोजेक्ट फाइल जमा नहीं की है. They have not submitted their project file yet. क्या उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है? Have they started to work? Have they started working? हाँ, उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है. Yes, they have. नहीं, नहीं किया. No, they haven't. क्या उन्होंने तुम्हारे संदेश का जबाब अभी तक नहीं दिया? Have they not answered your message yet? हाँ, yes, they have. नहीं, no, they haven't. 5. उसने अपनी शर्ट फार ली है. उसकी शर्ट फड गई है. He has torn his shirt. उसका पैर तूट गया है. उसने अपना पैर तोड लिया है. She has broken her leg. क्या उसने तुम्हें इस बारे में बताया है? Has he, she told you about this, it? हाँ, yes, he, she has, नहीं, no, he, she hasn't. क्या उसे अब तक अपनी बीमारी से छुटकारा नहीं मिला है? Hasn't she recovered from her illness? Hasn't she got rid of her illness? बिल्कुल ठीक है अब वो. She is very fine now. She is perfectly all right now. क्या ये बात सच नहीं है कि हर्शित को नौकरी मिल गई है? Isn't it true that हर्शित has got a job? हाँ, ये सच नहीं है. Yes, it isn't, बिल्कुल, ये सच है. Of course, it is. 6. चायन सो गया है. चायन has gone to bed. साधना ने रुची को कोई पत्र नहीं लिखा है. साधना has not written any letter to रुची. क्या शैलेंद्र ने कोई शरारत की है? Has सालेंद्रा done any mischief? हाँ, उसने आइना तोड़ दिया है. Yes, he has broken the mirror. क्या निधी ने second unit test नहीं दिया है? Hasn't निधी taken second unit test? हाँ, yes, she hasn't, बिल्कुल, उसने दिया है. Of course, she has. ध्यान रहे give test मतलब परीक्षा लेना, टेक test मतलब परीक्षा देना होता है. Question tag. 1. तुमने अपना बी-ए, पूरा कर लिया है, है ना? You have completed your B.A., haven't you? 2. हाँ, yes, I have, नहीं, अभी नहीं, no, not yet. 2. हम पूरा काम खत्म कर चुके है, है ना? We have completed all the works, haven't we? हाँ, yes, we have. 3. उन्होंने कोई संदेश नहीं भेजा है, है ना? They haven't sent any message, have they? हाँ, yes, they haven't, नहीं, भेजा है एक, no, they have sent one. 4. पापा ओफिस से वापस आ गय है, है ना? पर पापा, फार्दर हास कम बाख वाफिस, है ना? 5. पापा, फार्दर हास कम बाख वाफिस, है ना? हाँ, yes, he has, नहीं, अभी नहीं, no, he hasn't yet. 5. वो अभी तक नहीं आई है, है ना? She hasn't come yet, has she? हाँ, yes, she hasn't. 6. हम पहले मिल चुके है, है ना? We have met before, haven't we? 7. हाँ, yes, we have, नहीं, no, we haven't. 7. साक्षी ने तुम्ही ये बताया है, है ना? साक्षी ने तुम्ही ये बताया है, है ना? Hasn't she? हाँ, yes, she has, नहीं, उसने नहीं बताया, no, she hasn't. 8. हिमान्शू ने कुछ नहीं किया है, है ना? हिमान्शू has done nothing, has he? 9. बिल्कुल, उसी ने सब कुछ किया है. Of course, only he has done everything. 10. बिल्कुल, उसी ने सब कुछ किया है. 1. मैने तुम्हारा क्या बिगारा है जो तुम मुझे इस तरह परेशान कर रहे हो. What wrong have I done to you that you are disturbing me like this? Answer, तुम्ने मेरा कुछ नहीं बिगारा है और मैं तुम्हें परेशान नहीं कर रहा हूँ. You have done no wrong to me and I am not disturbing you. Question 2. उसने क्या निर्नाए लिया है? What has she decided? Answer, उसने निर्नाए लिया है कि वो आगे की पढ़ाई के लिए दिल ली जाएगी. She has decided that she will go to Delhi for further studies. Question 3. उसने इस बारे में क्या सोचा है? What has she thought about this? Answer, उसने सोचा है कि वो अब ये काम नहीं करेगी. She has decided not to do this work anymore. Question 4. आपने ये कब कर दिया है? When have you done this? Answer, मैंने ये आज सुभा कर दिया है. I have done this, it this morning. Question 5. उसे ये कब पता चला है? When has he come to know this? Answer, उसे ये आज दो पहर को पता चला है. He has come to know it this afternoon. Question 6. आप कहां गए हैं? Where have you gone? Answer, मैं तो घर वापस आ गया हूं. I have come back home. Question 7. उसने मेरी फाइल कहां रखी है? Where has he kept my file? Answer, उसने आपकी फाइल अलमारी में रख दी है. Key, she has kept your file in the cupboard. Question 8. वे कहां से आए हैं? Where have they come from? From where have they come? Answer, वे कटनी से आए हैं. They have come from कटनी. Question 9. आपने यह ड्रेस कहां से खरी दी है? Where have you bought this dress from? Answer, सेहुरा गार्मेंट्स के यहां से. From सीहुरा गार्मेंट्स. Question 10. उसने यह बात कहां लिखी है? Where has he written this thing? Answer, अपनी डाइरी में. In his diary. Question 11. उसने किसका दिल तोड़ा है? Whose heart has he broken? Answer, मेरा, माइन. Question 12. राजा ने किसका मोबाइल चुराया है? Whose mobile has Raja stolen? Answer, राजा ने रुची का मोबाइल चुरा लिया है. Raja has stolen Ruchi's mobile. Question 13. इस काम में उसने किसकी मदद ली है? Whose help has she taken in this work? Answer, उसने अपनी बेहन की मदद ली है. She has taken her sister's help. Question 14. अभिनव ने किसकी पुस्तक उधार ली है? Whose book has Abhinav borrowed? Question 14. अभिनव ने किसकी पुस्तक उधार ली है? Whose book has Abhinav borrowed? Answer, अनिल की, अनिल्स. Question 15. संजय और निशान्त ने किसका पैसा लूटा है? Whose money has Sanjay and Nishant robbed? Answer, आशीश का, आशीश ज़ूब्स. Question 16. आपको यह किसने बताया है? Who has told you this? Answer, सिम्रन ने, सिम्रन हैज. Question 17. मेरी बाइक कौन ले गया है? Who has taken my bike? Answer, राकेश आपकी बाइक ले गया है. Rाकेश है. Question 18. यह नया मोबाइल किसने खरीदा है? Who has bought this new mobile? Answer, रूपा ने इसे खरीदा है. Rूपा है. Question 19. आपने इस बारे में किसे बताया है? Who have you told about this? Answer, मैंने पूनम को बताया है. I have told Poonam. Question 20. उन्होंने इस बारे में किस से बात की है? To whom has he talked about this? Answer, उन्होंने इस बारे में श्री पाठक से बात की है. He has talked to Mr. पाठक about this. Question 21. तुम आज क्यूं नहीं आए हो? Why have you not come today? Answer, क्योंकि मेरे घर में कुछ जरूरी काम है. Because I have some important works at home. Question 22. आप वापस कैसे आए हैं? How have you come back? Answer, मैं अपनी साइकल से वापस आया हूं. I have come back by my cycle. Question 23. उसने यह कैसे किया है? How has he done this? Answer, उसने इसे अच्छी तरह समझ कर किया है. He has done it, having understood it well. Question 24. आज कितने च्छात्र आए हैं? How many students have come today? Answer, अर्थी स्विध्यार्थी आजाए हैं. 38 students have come today. Question 25. आपने मेरे कमरे में कितनी मोंबत्यां जलाई हैं? How many candles have you lightened in my room? Answer, मैंने आपके कमरे में चार मोंबत्यां जलाई हैं. I have lightened four candles in your room. Question 26. उसने कितनी साडियां खरी दी हैं? How many सारी's has she bought? Answer, उसने कोई सारी नहीं खरी दी हैं. वो खरीदारी के लिए दुकान पर गई थी लेकिन उसे कुछ भी पसंद नहीं आया. She hasn't bought any सारी. She did go to the shop for shopping but she didn't like anything. Question 27. वो यहां कितनी बार आई हैं? How many times has she come here? Answer, वो यहां कई बार आचुकी हैं. मुझे याद नहीं कितनी बार. She has come here many a time. I don't remember how many times. Question 28. आपने आज कितना पैसा कमाया, कमाया है? How much money have you earned, earned today? Answer, मैंने आज 200 रुपे कमाया हैं. I have earned 200 रुपीस today. Question 29. उसने आज कितना काम किया है? How much work has he done today? Answer, उसने आज बहुत काम किया है. He has done a lot of work today. Question 30.